नमस्कार, मैं Nancy Arora आज आपके लिए लेकर आई हूँ तेनाली राम की कहानी। कहानी का नाम Keemti Uphar। तो आइए सुनते हैं आज की कहानी। लड़ाई जीतकर राजा कृष्णदेव राय ने विजय उत्सव मनाया। उत्सव की समाप्ति पर राजा ने कहा, लड़ाई की जीत अकेले मेरी जीत नहीं है, मेरे सभी साथियों और सहयोगियों की जीत है। मैं चाहता हूँ कि मेरे मंत्रिमंडल के सभी सदस्य इस अवसर पर पुरस्कार प्राप्त करें। आप सभी लोग अपनी अपनी पसंद का पुरस्कार लें, परंतु एक शर्त है कि सभी को अलग अलग पुरस्कार लेने होंगे। एक ही चीज दो आदमी नहीं ले सकेंगे। यह घोषणा करने के बाद राजा ने उस मंडप का पर्दा खिंचवा दिया जिस मंडप में सारे पुरस्कार सजा कर रखे गए थे। फिर क्या था, सभी लोग अच्छे अच्छे पुरस्कार पाने के लिए पहल करने लगे। पुरस्कार सभी लोगों की गिनती के हिसाब से थे। अतः थोड़ी देर की धक्का मुक्की और छीना झपटी के बाद सबको एक एक पुरस्कार मिल गया। सभी पुरस्कार बेहद कीमती थे। अपना अपना पुरस्कार पाकर सभी संतुष्ट थे। अंत में बचा सबसे कम मूल्य का पुरस्कार, एक चांदी की थाली। यह पुरस्कार उस आदमी को मिलना था जो दरबार में सबके आने के बाद पहुँचे, यानी देर से पहुँचने का दंड। सब लोगों ने जब हिसाब लगाया तो पता चला कि श्रीमान तेनालीराम अब तक नहीं पहुँचे हैं। ये जानकर सभी लोग मन ही मन बहुत खुश हुए। सभी ने सोचा कि इस बेतुके, बेढंगे व सस्ते पुरस्कार को पाते हुए हम सब तेनालीराम को खूब चिढ़ाएँगे, बड़ा मजा आएगा। तभी श्रीमान तेनालीराम आ गए। सारे लोग एक स्वर में चिल्ला पड़े, आइए तेनालीराम जी, एक अनोखा पुरस्कार आपका इंतजार कर रहा है। तेनालीराम ने सभी दरबारियों पर दृष्टि डाली। सभी के हाथों में अपने अपने पुरस्कार थे। किसी के गले में सोने की माला थी तो किसी के हाथ में सोने का भाला, किसी के सिर पर सुनहरे काम की रेशम की पगड़ी थी तो किसी के हाथ में हीरे की अंगूठी। तेनालीराम उन सब चीजों को देखकर सारी बात समझ गया। उसने चुपचाप चांदी की थाली उठा ली। चांदी की उस थाली को मस्तक से लगाया और उस पर लाल दुपट्टा ढक दिया, ऐसे जैसे थाली में कुछ रखा हुआ हो। राजा कृष्णदेव राय ने थाली को दुपट्टे से ढकते हुए तेनालीराम को देख लिया। उन्होंने पूछा, तेनालीराम, थाली को दुपट्टे से इस तरह क्यों ढक रहे हो? क्या करूँ महाराज, अब तक तो मुझे आपके दरबार से हमेशा अशर्फियों से भरे थाल मिलते रहे हैं। ये पहला मौका है कि मुझे चांदी की थाली मिली है। मैं इस थाल को इसीलिए दुपट्टे से ढक रहा हूँ ताकि आपकी बात कायम रहे, बाहर कोई ये ना कहे कि महाराज के पास धन की कमी है। सब यही समझें कि तेनालीराम को इस बार भी महाराज ने थाली भरकर अशर्फियां पुरस्कार में दी हैं। महाराज।
महाराज Tenali Ram की चतुराई भरी बातों से बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने गले से अपना बहुमूल्य हार उतारा और कहा, Tenali Ram, तुम्हारी थाली आज भी खाली नहीं रहेगी। आज उसमें सबसे बहुमूल्य पुरस्कार होगा। थाली आगे बढ़ाओ Tenali Ram. Tenali Ram ने थाली राजा कृष्णदेव राय के आगे कर दी। राजा ने उसमें अपना बहुमूल्य हार डाल दिया। सभी लोग Tenali Ram की बुद्धि का लोहा मान गए। थोड़ी देर पहले जो दरबारी उसका मजाक उड़ा रहे थे, वे सब भीगी बिल्ली बने एक दूसरे का मुंह देख रहे थे, क्योंकि सबसे कीमती पुरस्कार इस बार भी Tenali Ram को ही मिला था। अभी आपने सुनी Tenali Ram की कहानी। कहानी का नाम था Keemti Uphar। कहानी आपको कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही नीचे दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि अगली अपलोड होने वाली स्टोरीज़ की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। धन्यवाद।